नमस्कार। आज हम शब्द के भेद में से विशेषण यह प्रकार देखने वाले हैं। पहले उसके वाक्य क्या है वह देखते हैं। यह हवेली बहुत पुरानी लगती है। इस वाक्य में पुरानी यह हमें हवेली के बारे में क्या करता है, विशेष जानकारी देता है, इसलिए पुरानी यह जो शब्द है वह विशेषण है। दूसरा वाक्य, सफल विद्यार्थियों को पुरस्कार दिए गए। किन विद्यार्थियों को? जो विद्यार्थी सफल है, मतलब विद्यार्थियों के बारे में अधिक जानकारी कौन सा शब्द देता है, तो सफल यह शब्द क्या करता है, अधिक जानकारी देता है। उसके बाद उसने दो साल तक काम किया, तो कितने साल तक, तो दो साल तक। दो यह क्या करता है, विशेष क्या करता है, जानकारी देता है। राकेश क्रिकेट अच्छा खेलता है, तो क्रिकेट कैसा खेलता है वह, अच्छा। जो शब्द क्या करता है, संज्ञा या सर्वनाम के बारे में क्या करता है, विशेष जानकारी देता है, उसे विशेषण कहते हैं। आओ देखते हैं व्याख्या क्या। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है, मतलब क्या, अधिक जानकारी देता है, उसे विशेषण कहते हैं। तो विशेषण के चार भेद हैं। पहला है गुणवाचक विशेषण, दूसरा है संख्यावाचक विशेषण, तीसरा है परिणामवाचक विशेषण और चौथा है सार्वनामिक विशेषण। तो आइए देखते हैं हम पहला प्रकार, गुणवाचक विशेषण। गुण में ऐसा नहीं कि अच्छे गुण, तो सभी दोनों गुणों के बारे में भी बताया जाता है, मतलब अच्छे भी या बुरे भी, इन सभी गुणों का समावेश गुणवाचक विशेषण में होता है। पहला वाक्य, गंगा पवित्र नदी है। जो पवित्र यह क्या है, गंगा के बारे में अधिक जानकारी देता है, विशेष जानकारी देता है, उसके गुणों के बारे में अधिक जानकारी देता है। दूसरा, यह आज की ताज़ा खबर है। तो खबर कैसी है, तो ताज़ा, तो उसके गुण के बारे में अधिक क्या कर रहा है, जानकारी दे रहा है। यह बहुत ही आसान सा प्रकार है गुणवाचक विशेषण। ये खुशबूदार फूल है। यह कैसा फूल है, तो खुशबूदार है। उस फूल के बारे में क्या करता है, उसके गुणों के बारे में क्या कर रहा है, अधिक वह जानकारी दे रहा है। वे ईमानदार आदमी है। कैसे हम आदमी, तो ईमानदार, उनके गुणों के बारे में जानकारी दी है। यहाँ पर सभी जो गुण दिए हैं वह अच्छे गुण दिए, पवित्र, ताज़ा, खुशबूदार, ईमानदार।
इसमें ऐसा भी हो सकता है, वह बदमाश लड़का है, तो बदमाश यह क्या हो गया? बुरा गुण हुआ। फिर मतलब यह भी क्या है? गुणवाचक विशेषण में आता है। तो जो शब्द क्या करता है, गुणों के बारे में अधिक जानकारी देता है, वह गुणवाचक विशेषण होता है। पर जब परीक्षा में पूछा गया तो हमें उसके प्रकार के बारे में, जो प्रकार दिए गए हैं, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, इन प्रकारों के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, लिखने की ज़रूरत नहीं। हमें सिर्फ समझना है कि यह विशेषण का प्रकार है, कौन से विशेषण का प्रकार है। तो आपको सिर्फ क्या करना है, विशेषण जो ऊपर दिया है विशेषण, यही आपको क्या करना है, लिखना है। बाकी प्रकार हम इसलिए लिख रहे हैं या समझ आ, समझना चाहते हैं ताकि वह कौन से प्रकार में आता है जो शब्द, वो मालूम होना चाहिए कि वे विशेषण का प्रकार है, तभी आप क्या कर सकते हैं, वह विशेषण लिख सकते हो, यह विशेषण है। आपको सिर्फ क्या करना है, जो शब्द दिया है, मतलब परीक्षा में अगर लिखा गया गंगा पवित्र नदी है, तो पवित्र लिखना है और वह क्या करना है, आगे क्या लिखना है, विशेषण लिखना है। पर वो कौन से प्रकार में आता है वो मालूम होना बहुत ज़रूरी है। तो व्याख्या क्या हो जाएगी, जो शब्द किसी न किसी संज्ञा या सर्वनाम के गुण को सूचित करते हैं उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम के, जैसे कि यहाँ पर क्या दिया है, जो गंगा है वह संज्ञा है, तो यह, ये, वे, यह क्या हो गए, सर्वनाम हो गए। उनके बारे में क्या कर रहे हैं, जानकारी दे रहे हैं, तो वह क्या हो गया, गुणवाचक विशेषण हो गए। उसके बाद हम संख्यावाचक विशेषण देखते हैं। देखो पहला वाक्य, पिताजी कुछ पुस्तकें लाए हैं। यहाँ पर कौन सा शब्द है जो संख्या के बारे में जानकारी देता है, तो कुछ यह शब्द है वह संख्या के बारे में जानकारी देता है। तो कुछ यह संख्यावाचक विशेषण है, पर वह कौन सा है, अनिश्चितवाचक विशेषण। अनिश्चित मतलब क्या कि कुछ उसके मतलब निश्चितता का बोध नहीं होता, कितने, एक दो तीन चार या उससे भी ज़्यादा, मतलब हमें निश्चित संख्या का बोध नहीं होता, इसलिए अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। यह मैंने आपको समझने के लिए क्या किया है, लिखा है, उसके बारे में मतलब समझ में आए इसलिए मैंने क्या किया है, यह अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण लिखा है। यह ऐसा लिखने की ज़रूरत नहीं है, समझने के लिए मैंने यह लिखा है। दूसरा, हमने पांच पेड़ लगाए, तो पांच इस शब्द से हमें संख्या का बोध होता है, तो वह पांच संख्यावाचक विशेषण, तो वह क्या हो जाएगा, निश्चित। हमें निश्चितता का बोध हुआ, यहाँ पर अनिश्चितता का बोध होता है कुछ, और यहाँ पर पांच निश्चितता का क्या करते हैं, बोध हो करते हैं।
उसके बाद कक्षा के सभी विद्यार्थी एक हो गए, तो कौन सा शब्द है जो हमें संख्या का बोध कराता है? तो सभी, यह शब्द क्या करता है? संख्या का बोध कराता है। तो यह सभी यह क्या है? विशेषण। तो सभी यह क्या हो जाएगा? संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा, पर अनिश्चितता का बोध कराता है। कितने सभी मतलब कितने कक्षा में कितने विद्यार्थी है वह हमें पता नहीं है, तो वह अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण का प्रकार हो जाएगा। उसके बाद मामा ने भतीजे को खेलने के लिए तीन गेंदें लाई, तो तीन यह क्या करता है? हमें संख्या का बोध कराता है, तो वह क्या हो जाएगा? निश्चित संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा। उसके बाद उसने कुछ पैसे अपने पास रख लिए, तो कुछ यह क्या हो गया? संख्यावाचक विशेषण। और क्या है कुछ मतलब उसके बारे में पता चलता है कि कितने, एक दो तीन चार या दस हजार, वह पता नहीं, तो संख्यावाचक विशेषण तो वह अनिश्चितता का क्या करता है? बोध कराता है। तो मतलब क्या, जिसमें हमें संख्या का क्या हो जाता है? बोध होता है, किसी न किसी संख्या का बोध होता है, वह सभी क्या हो जाएंगे? संख्यावाचक विशेषण में आ जाएंगे। पर उत्तर लिखते समय हमें पाँच दिया है तो क्या करना है? सिर्फ विशेषण लिखना है। संख्यावाचक विशेषण वह संख्यावाचक विशेषण में आता है यह समझने के लिए हमने लिखा है, पर उत्तर लिखते समय सिर्फ विशेषण लिखना है, क्योंकि शब्द के भेद के बारे में बताता है। ऐसा नहीं पूछा जाता है विशेषण के प्रकार के बारे में बताओ, तो शब्द के भेद के बारे में पूछा था तो विशेषण है वही हमें लिखना है। व्याख्या क्या क्या हो जाएगी? जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध कराता है उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। वह बहुत ही क्या है? आसान है। ठीक है, उसके बाद हम अगला प्रकार देखते हैं। उसके बाद हम परिमाणवाचक विशेषण, तो परिमाण यानी क्या वह समझ में आना बहुत पहला समझे। परिमाण यानी क्या, जिसमें जो आ, किलोमीटर, किलो, जो परिमाण का बोध कराता है, लीटर, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल परिमाणवाचक विशेषण में किया किया जाता है। जैसे कि देखो पहला वाक्य, मैंने डेढ़ किलो अंगूर खरीद खरीदे। हम्म, तो डेढ़ किलो, इससे हमें क्या हो जाता है? परिमाण का बोध हो जाता है, जो किलो में गिना जाता है, डेढ़ किलो, यह परिमाणवाचक विशेषण हो जाएगा। पर इसमें निश्चित जो हमें पता है कि डेढ़ ही किलो लिए हैं। माँ ने कुछ दूध लाया, तो दूध है वह किसमें लीटर में गिना जाता है, कुछ तो पता चलता है या क्या परिमाण में गिना जाता है, किसी न किसी परिमाण में होता है, तो कुछ क्या हो जाएगा? परिमाणवाचक विशेषण, पर कितना वो पता नहीं, इसलिए अनिश्चितवाचक विशेषण।
तुम तो पाँच किलो आम ले आए, तो पाँच किलो यह क्या किया जाता है, किलो में गिना गया है, जो पाँच किलो आम लाए हैं तो आम किस, किस किलो में गिने जाते हैं, इसलिए परिमाणवाचक विशेषण में वह क्या हो जाएगा, पर निश्चितवाचक विशेषण में किया जाता है। उसके पास बहुत धन है, यहाँ भी बहुत शब्द, ऐसे जो कुछ शब्द है जो जिनका इस्तेमाल क्या हो जाता है, परिमाणवाचक विशेषण में किया जाता है, तो बहुत भी शब्द क्या है, परिमाण में किया जाता है। पर यह क्या है, जब बहुत धन है, कितना पता नहीं, तो अनिश्चितवाचक विशेषण में किया जाएगा। उसके बाद मनुष्य के हृदय में थोड़ी उदारता होनी चाहिए, तो थोड़ी यह शब्द क्या करता है, हमें संख्या का बोध करता है, यानी परिमाण का बोध कराता है, तो परिमाणवाचक विशेषण। तो उदारता क्या है, उदार कितना उदार है, जो थोड़ी उदारता होनी चाहिए या थोड़ी उदारता है, वह क्या करते हैं, अनिश्चितता का क्या करते हैं, बोध कराता है। मतलब इसकी व्याख्या क्या हो जाएगी, जो विशेषण संज्ञा के परिमाण का बोध करता है उसे परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। परिमाण का मैंने आपको पहले ही अर्थ बताया था। हम्म? मतलब हर यहाँ पर अगर देखा गया तो हृदय में थोड़ी उदारता, तो वह हृदय की उदारता किलो में तो नहीं गिनी जा सकती है, पर उसका हमें प्रमाण के बारे में क्या करता है वह जानकारी देता है, क्योंकि ऐसे कुछ शब्द है वह उनका इस्तेमाल परिमाणवाचक विशेषण में होते हैं। जैसे कि देखो परिमाण वाचक विशेषण में बहुत, ज़्यादा, कम, थोड़ा, इन शब्दों का क्या होता है, उपयोग होता है, जो परिमाण के बारे में क्या करता है, जानकारी देता है। जैसे कि उस आदमी को बहुत पीटा, तो बहुत शब्द क्या हो जाएगा, कितना पीटा, तो उसमें क्या ऐसे संख्या का नहीं बोध कराते ना, उसको चार लाठियों, चार लाठी मारी तो बहुत पीटा, तो उससे हमें क्या करता है, तो जो परिमाण का क्या करता है, बोध कराता है। उसके बाद हम अंतिम का प्रकार देखते हैं, सार्वनामिक विशेषण। तो सार्वनामिक विशेषण यानी क्या, सर्वनाम। यह लड़का होशियार है, यहाँ पर देखो इसकी पहले व्याख्या हम देखते हैं क्या है। व्याख्या, जो सर्वनाम किसी संज्ञा के पहले आकर उसकी विशेषता का बोध कराता है उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जो विशेषण संज्ञा के पहले आकर, मतलब क्या है, संज्ञा क्या है यहाँ पर, लड़का यह क्या है, संज्ञा है, उसके पहले आकर उसकी विशेषता बताता है। होशियार यह क्या है, गुणवाचक विशेषण में आ जाएगा। हम्म, तो यह क्या है, उसकी विशेषता के बारे में बताता है, तो वह क्या हो जाता है, सार्वनामिक विशेषण। देखो आदमी यह क्या है, संज्ञा है, उसके पहले आकर इस आदमी का नाम जगन है, तो उसका नाम के बारे में क्या करता है, जानकारी दे रहा है, तो संज्ञा के पहले आकर उसकी विशेषता बताता है, उसे क्या कहते हैं? सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। तो वह हमें सार्वनामिक विशेषण और सर्वनाम में आ, क्या फर्क है यह समझ में आना जरूरी है। देखो, अगर यह यही वाक्य है, यह लड़का होशियार है, यह क्या हो जाएगा? सार्वनामिक विशेषण में आ जाएगा। पर यही वाक्य अगर ऐसा लिखा होता, यह होशियार होशियार लड़का है, तो यह क्या हो जाएगा? सर्वनाम में आ जाएगा। इसका समावेश किसमें हो जाएगा? सर्वनाम। मतलब इसकी विषय व्याख्या है, वो व्याख्या सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है संज्ञा के पहले आकर। हम्म? वह औरत बड़ी दयालु है, औरत संज्ञा है, उसके पहले आया और उसके बारे में क्या कर रहा है? जानकारी दे रहा है, दयालु। देखो, कितने सुंदर है वे तारे। हम्म? अगर यहाँ पर अगर कितने तो आप बोलेंगे तो यह क्या हो जाएगा? सर्वनाम किसमें आ जाएगा? संख्यावाचक संख्या में आ जाएगा। तो संख्या में नहीं तो क्या, जिस प्रकार से हमने देखा संख्यावाचक विशेषण में आ जाएगा, तो नहीं, तो इसमें क्या है? तारे। हम्म? तारे के आगे जो तारे यह क्या है? संज्ञा है, वे को अधोरेखित किया है और कितना वह सुंदर है। हम्म? तो वह क्या कर रहा है? उसके बारे में जानकारी दे रहा है, तो वह क्या हो जाएगा? सार्वनामिक विशेषण में आ जाएगा। तो इस प्रकार से आज हमने जो सर्वनाम है, सॉरी जो विशेषण है, वो विशेषण में विशेषण के भेदों के बारे में देखा। पहले हमने देखा गुणवाचक विशेषण, दूसरे हमने देखा संख्यावाचक विशेषण, तीसरे परि, परिमाणवाचक विशेषण और चौथा सार्वनामिक विशेषण। हमें भेद के बारे में जानकारी देखी, पर उत्तर लिखते समय इतना ध्यान में रखो, उत्तर लिखते समय आपको सिर्फ क्या लिखना है? विशेषण लिखना है, क्योंकि परीक्षा में प्रश्न शब्द के भेद के बारे में पूछा जाता है। शब्द के भेद कौन से है? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, इनके बारे में पूछा जाता है। क्रिया के ऊपर ज़्यादा प्रश्न नहीं होता, संज्ञा होता है, सर्वनाम होता है और विशेषण होता है। तो उसमें से कौन सा है वही आपको क्या करना है, पहचानना है। धन्यवाद।